दी मैं थक गई हूँ इतने सारे रेमेडीज़ को देख देख कर अप्लाई करते करते, कुछ भी नहीं हो रहा है और मेरे बालों में तो ग्रोथ छोड़ो, हेयर फॉल भी कंट्रोल नहीं हो रहा है, मैं क्या करूँ? वैसे ऐसे सवाल मेरे पास हर दिन आते रहते हैं, आप लोगों के बहुत सारे इतने बड़े बड़े मेल्स भी आते हैं, सवाल भी आते हैं मेरे पास। तो आज मैं एक अनोखा रेमेडी लाई हूँ आप लोगों के लिए, एक ऐसा इंग्रेडिएंट, एक ऐसा नेचुरल इंग्रेडिएंट जो आप अपने hair growth के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। आपके स्कैल्प में हेयर regrowth नहीं हो रहा है, जगह जगह पे खाली होते जा रहे हैं, उसके लिए आप इस इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल कर सकते हो। वैसे ये वाला जो वीडियो है ये मैं सिर्फ हेयर केयर के लिए मैं नहीं दे रही हूँ। इस वीडियो में जिस इंग्रेडिएंट का जिक्र मैं करने वाली हूँ ना, इसको आप hair growth और हेयर regrowth के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज का और एक hair growth वाला हेयर केयर का video. Hi everyone, welcome to my channel shinny Roops. मेरा नाम रूपा है, स्वागत है आप लोगों का। यहाँ पे मैं skin care, hair care, makeup, product reviews के बहुत सारे वीडियोस अपलोड करती हूँ। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे सब्सक्राइब बटन है, उसको प्रेस करके आप इस चैनल के सब्सक्राइबर बन सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं गाइस वीडियो। तो यहाँ पे मैं जो इंग्रेडिएंट, जो नेचुरल इंग्रेडिएंट दिखाने वाली हूँ, इसका नाम है Gotu kola. अब अलग अलग स्टेट्स के अलग अलग, हमारे देश में अलग अलग स्टेट्स के लोग इसको अलग अलग नाम से जानते हैं, बट इसका जो साइंटिफिक नेम है that is Centella asiatica. और रिसेंटली ना एक प्रोडक्ट मार्केट में आया था जो काफ़ी हिट प्रोडक्ट है, वो है लॉरियल पेरिस का रिवाइटलिफ्ट क्रिस्टल माइक्रो एसेंस। उसमें ये वाला इंग्रेडिएंट मतलब इसका एसेंस डाला गया है। बेसिकली ये स्किन केयर, हेयर केयर, हमारे बॉडी ग्रोथ के लिए बहुत अच्छे तरीके से काम करता है। मतलब ये आपके शरीर को अंदर से ठीक करने के साथ साथ ऊपर से अगर आप इसको स्किन पे लगाते हो, बालों में लगाते हो, उसके ऊपर काम करता है। बंगाली में इसको कहते हैं थानकुनी पाता। पाता मतलब पत्ता, हिंदी में पत्ता होता है, बंगाली में पाता होता है। तो मेरे जो व्यूअर्स कोलकाता से, वेस्ट बंगाल से, बांग्लादेश से देख रहे हैं, तो उनके लिए नाम है इसका थानकुनी पाता। तो मेरे बगीचे में हुआ है ये Gotu kola सेंटेला एशियाटिका, और इसके पत्ते ना काफ़ी खूबसूरत होते हैं, गोल गोल चक्के चक्के टाइप के होते हैं और काफ़ी रसीले होते हैं और साइज़ में छोटे होते हैं। तो इसके पत्तों का आप सेवन कर सकते हो, मतलब इसके पत्तों का रस पिया जाता है। आप इसके पत्ते को कच्चा चबा के खा सकते हो। एंड इसके पत्ते से टैबलेट, कैप्सूल और पाउडर मिलते हैं जिनको आप ले सकते हो अपने शरीर को अंदर से मजबूत करने के लिए। लेकिन उस केस में आपको इसके डोजेस तय करने के लिए किसी आयुर्वेदिक डॉक्टर से जाके डेफिनेटली पूछना चाहिए। तो पत्ते को आपने देख लिया है। अब इसका इस्तेमाल हम कैसे करेंगे बालों की ग्रोथ के लिए और regrowth के लिए, वो मैं आगे बताऊंगी। मैं तीन तरीके बताऊंगी, उनमें से कोई भी एक तरीका आप रेगुलर तीन महीने तक करोगे तो डेफिनेटली आपको फ़ायदा मिलेगा। तो चलिए देखते हैं।
तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बताऊंगी इसके बेनिफिट। इसके बहुत सारे बेनिफिट है और पहला बेनिफिट इसका ये है, hair growth के लिए आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। इसका रस पीना बहुत ही अच्छा माना जाता है। अंद-, अंदरूनी कोई भी समस्या है अगर आपको, इंटरनल प्रॉब्लम है आपके शरीर में, उसको ठीक करने के लिए आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। ब्रेन की ताकत बढ़ानी है आपको, शार्प मेमोरी चाहिए, उसके लिए इसका रस आप पी सकते हो या फिर इसका पाउडर ले सकते हो। सोराइसिस जैसी कोई बीमारी है उसको ठीक करने के लिए आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। स्किन को बेदाग बनाना है, स्किन पे कोई भी दाग धब्बे नहीं चाहिए, उसके लिए इसका एसेंस बहुत ही अच्छा काम करता है। एंड अगर आपके स्किन पे रिंकल है उसको ठीक करना चाहते हो, मतलब थर्टी फाइव फोर्टी के बाद लोगों के चेहरे पे हल्का हल्का रिंकल आ जाता है ना, तो उसको ठीक करने के लिए आप इसको ले सकते हो। इसका रस पीना और इसका पाउडर कैप्सूल लेना बहुत अच्छा माना जाता है। तो ये तो गए इसके बेनिफिट्स, लेकिन मैं पर्टिकुलरली आप लोगों को बालों पे आप इसको कैसे इस्तेमाल कर सकते हो वो बताऊंगी। तो यहाँ पे सबसे पहला तरीका है जो रस है उसको पीना। तो आप एक काम कर सकते हो, अगर आपको ये इसके पत्ते कच्चे मिलते हैं ना, तो इसका आप एक चीज़ कर सकते हो, हर दिन सुबह उठिए, ब्रश कीजिए, खाली पेट इसके चार पत्ते लीजिए, छोटे-छोटे रसीले पत्ते होते हैं, उनको अच्छे से धो के आप इसको चबा के खा जाइए, पत्ते को एकदम चबा लीजिए। और उसके बाद लगभग पंद्रह मिनट वेट कीजिए और उसके बाद आप सुबह का जो नाश्ता है उसको कीजिए। हर दिन सुबह इसके चार पत्ते आप अगर खाते हो तो ब्लड प्यूरिफाई होगा। एंड ब्लड प्यूरिफिकेशन से ना बहुत सारी चीज़ें होती हैं। अगर आपके स्किन पे एक्ने, पिंपल की प्रॉब्लम है उस वो ठीक हो जाता है। और अगर इंटरनल किसी भी प्रॉब्लम की वजह से आप हेयर फॉल को फेस कर रहे हो और आपका hair growth नहीं हो रहा है तो वो ठीक होता है। तो ये सबसे पहला तरीका है Gotu kola को इस्तेमाल करने का। चलिए देखते हैं दूसरा तरीका कौन सा है। तो दूसरे तरीके में आप एक चीज़ कर सकते हो, Gotu kola को लीजिए, इसके साथ आप आंवला ले लीजिए, आंवले का भी रस निकाल लीजिए और Gotu kola का भी रस निकाल लीजिए, दोनों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मिक्स करके आप अपने स्कैल्प में इसको लगा लगाइए। लगाने के बाद इसको रखिए एक घंटा और एक घंटे बाद आप शैम्पू कर लीजिए। ये गया दूसरा तरीका Gotu kola को इस्तेमाल करने का। अब चलिए देखते हैं तीसरा तरीका, और तीसरा तरीका सबसे ज़्यादा हेल्पफुल तरीका है, वो है इसका ऑयल। तो इसका रेडीमेड ऑयल मार्केट में मिलता है, उसको लेकर आप इस्तेमाल कर सकते हो अपने बालों के लिए। लेकिन अगर आप रेडीमेड ऑयल इस्तेमाल नहीं करना चाहते हो तो घर पे ऑयल को बनाइए। Gotu kola को लीजिए, इसको पीस लीजिए अच्छे से, पीसने के बाद इसका रस निकाल लीजिए और इसके साथ आप नारियल तेल या फिर बादाम तेल या फिर जैतून का तेल मिला लीजिए और इसको अच्छे से पका के इसका तेल इस्तेमाल कर सकते हो अपने बालों में। सीवियर हेयर फॉल हो रहा है तो उस तेल को आप हर दिन इस्तेमाल करो और हर दिन मतलब तीन दिन आपको लगातार इस्तेमाल करना है, तीन दिन बाद आपको शैम्पू करना है, चौथे दिन से फिर से आपको अगले तीन दिन तक इस्तेमाल करना है और उसके बाद फिर से शैम्पू कर लेना है। तो ऐसा करके हफ्ते में तीन तीन छः दिन आप इस तेल का इस्तेमाल कीजिए, इससे आपके इंस्टेंट हेयर फॉल का जो प्रॉब्लम है ना वो दूर हो जाएगा। और आपके स्कैल्प में जिस जगह पे ना खालीपन है, मतलब hair growth नहीं हो रहा है, वहाँ पे इसका रस लगा के आप रखिए लेप की तरह, वो बहुत अच्छे तरीके से काम करेगा। मतलब इसको पीस लीजिए, पीस के उसका जो पत्ता, उसका रस लेके जहाँ जहाँ पे खाली है आपके स्कैल्प में वहाँ पे लगा के रखिए। एक घंटा रख के शैम्पू कर दीजिए। इससे धीरे धीरे जहाँ जहाँ पे पैचेस आ रहे हैं, हेयर ग्रो नहीं हो रहा है, हेयर रीग्रो नहीं हो रहा है, वहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से आपको हेल्प मिलेगा। तो आई आई होप कि आप लोग इसको ट्राई करोगे क्योंकि ये बहुत ही अच्छा एक इंग्रेडिएंट है। भृंगराज की तरह ये इतना ही पावरफुल है। So you can go for it guys. So ये था आज का video guys, and I hope you have enjoyed this video. और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है then you can give me a like. आज के लिए बस इतना ही, बहुत जल्दी और एक वीडियो लेकर मैं फिर से हाजिर होंगी। तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना अपने स्किन का और अपने बालों का ख्याल रखिए and watch my videos. Thank you for watching. Bye bye.